जय हिंद दोस्तों, आज के सेशन में हम लोग जीएस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं। दोस्तों जैसे कि हम लोग जानते हैं कि प्रत्येक दिन हम लोग 30 एमसीक्यू क्वेश्चंस को कवर करते हैं, तो आप लोग का काम है इनको बढ़िया तरीके से समझना है और कमेंट बॉक्स में राइट आंसर को कमेंट करना है और लास्ट में अपना स्कोर भी बताना। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। देखिए क्वेश्चन आप लोग के सामने है कि पौधों के लिए अधिक मात्रा में आवश्यक तत्व इनमें से कौन सा है? नाइट्रोजन, सल्फर, कैल्शियम या फिर फास्फोरस। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नाइट्रोजन, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि 78% हमारे एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन पाया जाता है। और राइजोबियम नाम का जीवाणु क्या करता है, जब मिट्टी को तैयार किया जाता है तो ये जीवाणु इस नाइट्रोजन को नाइट्राइड फॉर्म में कन्वर्ट करके मिट्टी में मिला देता है और उनको जड़ों में फिक्सेशन कर देता है। जड़ में फिक्स करने के बाद पेड़ पौधा उसी नाइट्रो उसी नाइट्राइड फॉर्म को भोजन वगैरह बनाने में यूज करता है। ठीक है, तो नाइट्रोजन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, जो कि पेड़ पौधा मिनरल के तौर पर उनको यूज करता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बंदर को निम्नलिखित में से किस संघ में रखा गया है? बंदर को कौन से संघ में रखा गया है? मैमल्स, रेप्टिलिया, इंसेक्टा या फिर पाइसेस। देखिए अगर बात किया जाए, पाइसेस का मतलब होता है मछली, जिनके पास गिल्स होता है। दूसरा है इंसेक्टा। इंसेक्टा वैसा कीड़ा को बोला जाता है जिनके पास तीन जोड़ा पैर होता है। क्लियर है। रेप्टिलिया जो रेंग करके चल चलता है, और मैमल्स जो बेबी देता है, अपने बेबी को दूध पिलाता है, उनको मैमल्स कहा जाता है। तो बंदर को मैमल के कैटेगरी में रखा गया है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि न्यूमेटिक अस्थियाँ इनमें से किसमें पाई जाती है? ठीक है, न्यूमेटिक अस्थियाँ किसमें पाई जाती है? व्हेल में, सर्प में, मोर या फिर डॉल्फिन। कमेंट कीजिएगा इसका राइट आंसर को। देखिए न्यूमेटिक अस्थियाँ जो होता है मोर में पाई जाती है। आप लोग कमेंट कीजिएगा मोर के साइंटिफिक नेम क्या होता है। देखिए मोर का साइंटिफिक नेम होता है पावो क्रिटेटस क्रिस्टेटस। क्लियर है, पावो क्रिस्टेटस। साइंटिफिक नेम बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि हर एक एग्जाम में पूछा जाता है। आप लोग को काम काम है इनको याद भी करना है। ठीक है, कम से कम 20 से 25 साइंटिफिक नेम याद करना है। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखिए, स्कैरिस का सामान्य नाम इनमें से कौन सा है? Pin worm, sheep worm, round worm या फिर टेप वर्म। ठीक है, pin worm, sheep worm, round worm या फिर टेप वर्म। स्कैरिस का सामान्य नाम, देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा round worm. Option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। स्कैरिस जो कि गंदे पानी या फिर भोजन खाने से हमारी बॉडी में इंटर करता है और नाना प्रकार का मतलब अनेकों प्रकार का बीमारी कजेज करता है। ठीक है, तो राउंड वर्म इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, रोग को संचित करने वाले जीव कहलाते हैं। रोग फैलाने वाले जीव को क्या कहेंगे? परजीवी, शिकार, रोग कारक या फिर रोगवाहक। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number option number C, रोग कारक। ठीक है, रोग को संचित करने वाले जो जीव होता है उनको कहेंगे रोग कारक। अगला क्वेश्चन देखिएगा, इनमें से कौन सी बीमारी संक्रामक है? संक्रामक जो कि हवा पानी से फैलने वाला बीमारी इनमें से कौन सा है? मलेरिया, कैंसर, हाइपरटेंशन या फिर डायबिटीज़। देखिए अगर देखा जाए इस ऑप्शन के अनुसार तो मलेरिया हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन के अनुसार मलेरिया होगा क्योंकि कैंसर वायरस के कारण होता है, हाइपरटेंशन ये तो मस्तिष्क का है और डायबिटीज़ एक्चुअल में शुगर वगैरह अप होने के कारण होता है। ठीक है, तो मलेरिया इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि ट्यूबर ट्यूबरकुलोसिस नाम की बीमारी उत्पन्न होती है। ट्यूबरकुलोसिस नामक बीमारी किससे उत्पन्न होती है? बैक्टीरिया द्वारा, कुपोषण द्वारा, प्रोटोजोआ द्वारा या फिर वायरस द्वारा। ठीक है, ट्यूबरकुलोसिस जो बीमारी होता है ये एक्चुअल में बैक्टीरिया के द्वारा फैलने वाला बीमारी है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। देखिए ये जो ट्यूबरकुलोसिस है यानी कि टीबी का जो बीमारी होता है ये फेफड़ों से रिलेटेड होता है। ठीक है, फेफड़ा का जो कुपिका होता है इस कुपिका के अंदर में पस भर जाता है और पस भर जाने के कारण ये एक दीवार खड़ा कर देता है, जिसके कारण ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है वो आउटपुट और इनपुट नहीं हो पाता है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा रोग संक्रामक नहीं है? इनमें से कौन सा रोग संक्रामक नहीं है?